नमस्ते ऑल फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ एक वीडियो शेयर करने जा रही हूँ जिसमें मैं बताऊंगी कि Olabs जो गवर्नमेंट की वेबसाइट है उसको कैसे एक्सेस करना है और ये बच्चों के भी बहुत काम आने वाली है वीडियो। सबसे पहले हम गूगल क्रोम पे Olabs टाइप करते हैं और जो सबसे ऊपर हमारे पास आता है वेबसाइट का नाम www.olabs.edu.in, उस पर जा उसको क्लिक करेंगे। As soon as I click तो आप देखिए मेरे पास वेबसाइट खुल गई है। इस तरह की ये वेबसाइट है। इस पर हम लॉगिन करके इसको रजिस्टर भी कर सकते हैं। आज मैं विदाउट लॉगिन इसमें जाऊंगी और आप, आप देख सकते हैं इसमें हमारे पास बहुत सारे फीचर्स हैं। ऊपर दिया गया है लॉगिन, होम, अबाउट, और थोड़ा नीचे स्क्रॉल करते हैं तो हमें सारे practicals, physics, chemistry, bio, English and even maths, इन सब के प्रैक्टिकल्स दिखाए गए हैं। तो हम इस वेबसाइट को बच्चों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लॉगिन भी कर सकते हैं। लॉगिन के डिटेल्स इसमें दिए गए हैं, हालांकि मैं इस बार लॉगिन नहीं कर रही हूँ। तो let us move further. ये हमारी वेबसाइट है। इसमें आपको दिख रहा है फिज़िक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, मैथ्स और इंग्लिश के चैप्टर्स या आइकन्स दिख रहे हैं। सबसे पहले मैं इसमें फ़िज़िक्स को एक्सेस करना बताऊंगी कि फ़िज़िक्स में क्या क्या है। नाइन टू ट्वेल्थ के प्रैक्टिकल्स इसमें हैं फ़िज़िक्स के सारे, इवन ये देखिए क्लास ट्वेल्थ के, फिर क्लास इलेवेंथ के प्रैक्टिकल्स, फिर क्लास टेंथ के सारे फ़िज़िक्स के प्रैक्टिकल्स और क्लास नाइन्थ के सारे प्रैक्टिकल्स हैं। So let us start with class tenth का एक प्रैक्टिकल हम इसमें देखते हैं, ओम्स लॉ का वेरिफिकेशन। हम उसको चेक करते हैं कैसे बच्चे करेंगे और कैसे इस, हम इसमें बच्चों को गाइड कर सकते हैं, बच्चे खुद भी इसमें करके देख सकते हैं। तो मैंने उसको टैप कर दिया है ओम्स लॉ के वेरिफिकेशन को। देखिए कुछ इस तरह से खुल रहा है। इसमें थ्योरी है, थ्योरी सारी दी गई है इस प्रैक्टिकल की। उसके बाद हम प्रोसीजर पे आते हैं। प्रोसीजर कैसे करना है, क्या-क्या इसमें इन्वॉल्व है, कैसे ग्राफ बनाना है, सब इसमें दिया गया है। नेक्स्ट है सिमुलेशन। तो सिमु क्योंकि प्रोसीजर दिया गया तो सिमुलेशन में बच्चे खुद इसको करके देख सकते हैं। ये खुलने में थोड़ा टाइम लेता है। जियोजेब्रा ऐप के थ्रू ये बनाया गया है, ये विजिबल है। अभी थोड़ा टाइम लगेगा, ये खुलेगा। तो लेट्स वेट। ये खुल गया है। तो देखिए पूरा सर्किट है ओम्स लॉ के वेरिफिकेशन का, और इसमें लेफ़्ट में आपको दो आइकन्स रिटर्न दिख रहे हैं छोटे-छोटे, और इसमें एक को करते हैं तो हमें जो है सबके नेम्स विजिबल हो जाते हैं। अभी देखिए मैं करती हूँ इसको लेफ़्ट वाले को।
टैप करते हैं सबके नेम्स, सारे जो इसमें इंस्ट्रूमेंट्स लगे हैं सबके नेम्स विजिबल हो गए और दूसरे को किया तो पूरा प्रोसीजर इसमें आ रहा है ग्रीन कलर से लिखा हुआ कि कैसे की को बंद करें, की को लगाएँगे नीचे तो सर्किट ऑन हो जाएगा और रियोस्टेट से कैसे मैं रेजिस्टेंस कम ज़्यादा कर सकते हैं ताकि V is equal to I R जो हमारा है ओम्स लॉ वो वेरीफाई हम कर पाएँ। तो देखिए इस की को जब हम नीचे करेंगे तो सर्किट ऑन हो जाएगा। बच्चे इस चीज़ को बहुत अच्छे से एंजॉय कर सकते हैं। ये देखिए जैसे ही ऑन, अभी ऑन नहीं हुआ है तो अभी सर्किट ऑन नहीं, इसमें लिखा हुआ आ रहा है। तो की को थोड़ा सा ऊपर करना पड़ेगा, ये सर्किट ऑन हो गया, करंट फ्लो होता हुआ दिख रहा है पॉजिटिव टू नेगेटिव टर्मिनल। यहाँ बच्चों को ये भी बताया जा सकता है कि ज़्यादा देर करंट ना फ्लो हो, नहीं तो हीट अप होने से जो हमारी रीडिंग है वो बिगड़ सकती है। तो ये ऑनलाइन विजिबल नहीं होगा बट हम बच्चों को बता सकते हैं। दोबारा से ऑफ़ करके हर रीडिंग के बाद हमें रीडिंग लेनी है। अब मैं इसको दोबारा से लगाती हूँ और देखिए रियोस्टेट पे जो रीडिंग है उसको मैं चेंज कर रही हूँ तो एमीटर और वोल्ट मीटर की रीडिंग जो ऊपर लिखी हुई आ रही है वो भी चेंज हो रही है। So V is equal to I R इस तरह से बच्चे अलग अलग पॉइंट्स पे रीडिंग्स लेके और फिर उसका ग्राफ ड्रॉ कर सकते हैं जैसा कि प्रोसीजर में दिया गया है। सो, ये हमारा बहुत अच्छा तरीका है जिससे कि हम आ, बता सकते हैं, बच्चे अपना खुद प्रैक्टिस कर सकते हैं। सो, ये प्रैक्टिकल है और ये सिमुलेशन था कि इसमें बच्चे खुद करके देख सकते हैं ऑनलाइन। इसी तरह से इसमें फिर हमारा और भी है कि वाइवा वॉइस के क्वेश्चंस हैं बहुत सारे और बच्चे इनको समझ के समझ सकते हैं। फिर रेफरेंसेस हैं, रेफरेंसेस में हालांकि अभी यहाँ नहीं दिख रहा है, क्लिक here to read पे टैप करते हैं तो ये जो है अभी ये खुल नहीं रहा है, तो let us leave it, इसमें टाइम लगेगा, हम आगे बढ़ते हैं। हालांकि इस तरह से इसमें हर एक तरह हर एक तरह का प्रैक्टिकल दिया गया और बच्चे इसको काफ़ी एंजॉय कर सकते हैं, काफ़ी इसमें बच्चे सीख सकते हैं। ओम्स लॉ पूरा उनको क्लैरिफिकेशन हो जाएगा। This is a virtual lab और ये जो वीडियो है मैंने टैब पे बनाया है और ये हमारा मोबाइल, एंड्रॉयड मोबाइल पे भी एक्सेसिबल है। अब हम केमिस्ट्री के आइकन पे जाते हैं और टेंथ क्लास का पीएच वाला जो प्रैक्टिकल है उसको देखते हैं करके। लेट द फर्स्ट प्रैक्टिकल है उसको टैप किया मैंने, उसको करके देखते हैं। इसमें भी थ्योरी दी हुई है हमें पूरी, प्रैक्टिकल की थ्योरी क्या है और ये हम इसका सिमुलेशन देख रहे हैं अब।
सॉरी एनिमेशन अभी आएगा हमारे पास। दिस इज़ द एनिमेशन जो प्रोसीजर के बाद थ्योरी और प्रोसीजर भी दिया गया, अब हम एनिमेशन देख रहे हैं। इसमें एक बात बताना चाहूँगी कि यहाँ पर इंग्लिश लैंग्वेज में ये वीडियोस हैं, लेकिन हम इनमें रिटर्न में हिंदी में आ सकता है अगर हम होम पेज पे जाके लैंग्वेज को चेंज कर लें। सो, आपको जो नीचे लिखे हुए दिख रहा है वो किसी और लैंग्वेज में आ रहा है, बट जो वॉइस ओवर इसमें वीडियोस में दिया गया है वो इंग्लिश में है, और ऊपर जो रिटर्न में प्रिंटेड आ रहा है that can be change to Hindi, जो अभी मैं आपको करके दिखाऊंगी। इसमें एक एक तरह के प्रैक्टिकल को करके दिखाया गया है, हर एक जैसे नींबू का रस है या और कई चीज़ों के साथ। सो, अभी इसको मैं पॉज करती हूँ आगे, और इसमें और भी वीडियोस हैं और वीडियोस के लिंक्स भी हैं। अभी हम लैंग्वेज चेंज करते हैं इसमें। I am changing the language. आप देखिए राइट में मैंने इसकी लैंग्वेज को चेंज कर दिया, अब मैंने हिंदी कर दी है। तो आप वीडियो पर हम वापस जाते हैं, तो वीडियो जो है उसी वीडियो पे जाएंगे, रसायन शास्त्र लिखा आ गया है, उसी पे जाते हैं टेंथ क्लास के, और आप देखिए सब कुछ लिखा हुआ हिंदी में है, सब कुछ जो भी इस प्रैक्टिकल में चाहिए हमें, इस प्रयोग में चाहिए। हालांकि इसका सिमुलेशन या वीडियोस वो डब्ड इंग्लिश में है, तो बच्चा आसानी से समझ सकता है कि कैसे प्रैक्टिकल करना है, किस तरह से है, एक एक चीज़ को क्लैरिटी हो सकती है। इसका सिमुलेशन भी है जो अभी आगे आएगा, पहले आप ये देख लीजिए। सो, आप देख रहे हैं इसमें एक ही चीज़ का नाम इंग्लिश में आ रहा है, लेकिन ऊपर जो है ब्राउन पट्टी में पीएच सूचक पट्टियों, पीएच इंडिकेटर, स्ट्रिप्स, सार्वजनिक सूचक एटसेट्रा सब हिंदी में लिखा हुआ है। और इसमें और वीडियोस भी अवेलेबल हैं इसी वेबसाइट से, वो और वीडियोस को भी देख सकता है, कोई पॉइंट क्लियर नहीं है तो। इसके बाद अब हम जाते हैं सिमुलेशन पे। ये सिमुलेशन यानी कि बच्चा खुद करके देखे, ये एसिटिक एसिड है इसमें, और ड्रॉपर से हम यूनिवर्सल इंडिकेटर डाल सकते हैं। मैं ट्राई, देखिए ये पूरा वीडियो है एसिटिक एसिड का, कैसे इसमें ये एनिमेटेड वीडियो है, वापस इंग्लिश लैंग्वेज में हो गया है। और ये देखिए दिखाया गया है कैसे पिंक कलर हो जाता है एसिटिक एसिड में डालने पर यूनिवर्सल इंडिकेटर का, और इससे हम उसका पीएच बता सकते हैं कि टू है, थ्री है, कितना है, by using the pH paper. इसी तरह से अगर हम वापस जाएं, अगर आ, वीडियो भी इसमें दिया गया है, online perfect video of actual practical, ये अब सिमुलेशन आ गया इसमें। सिमुलेशन में उसी तरह से फिज़िक्स का किया था, इसमें सारे हमें दिए गए हैं कि किस तरह से करना है, सारे इंडिकेशंस दिए गए हैं। अब जैसे मैंने नींबू का रस चूज़ किया और मैं एक ड्रॉपर की सहायता से कोशिश करती हूँ इस यूनिवर्सल इंडिकेटर को नींबू के रस में डालने के लिए। हालांकि ये देखिए मैंने मैं इसको जस्ट निकाल रही हूँ तो ये नहीं जा रहा है, क्योंकि इसके लिए इसमें जो लिखा हुआ वो पढ़ना है ध्यान से, और इसको थोड़ा फिर से ट्राई किया, फिर नहीं गया। तो ये थोड़ा सा फ़न भी है, जब बच्चे इसको करेंगे तो थोड़ा एंजॉय भी करेंगे, और ये, और वो एंजॉय करते करते कहाँ लर्न कर जाएँगे हमें पता नहीं चलेगा। तो ये let me try again dropper sorry I go to the website again और ये ड्रॉपर को मैं let me try हाँ जी तो ये ड्रॉपर जो है ड्रॉपर को अभी हम ऊपर उठाते हैं और उसको नींबू के रस में डाल देते हैं। नींबू के रस में मैंने टाइल के ऊपर डाला तो नहीं हुआ। इसको जैसे इंडिकेशन में दिया हुआ है कि नींबू के रस में डालना है। तो इंस्ट्रक्शंस ध्यान से पढ़नी है। हालाँकि बड़ा सा बीकर लग रहा था तो मुझे लगा टाइल पे डालेंगे, लेकिन इस ड्रॉपर को हमें नींबू के रस में डालना है। तो फिर से कोशिश करते हैं, इसको मैंने निकाला और मैंने इसको ड्रॉपर को ये नींबू के रस में ये गया और इसका रंग डालते ही कैसा हो गया लाल और हमारे पास पीएच का इंडिकेशन भी आ गया, इसका पीएच टू और थ्री के बीच में है। तो इस तरह से बच्चा सीख सकता है कि अलग अलग चीज़ों का कैसे निकालना है और कैसे हम पीएच पेपर से उसको डिटरमाइन करते हैं। तो अलग अलग इसमें दिए हुए हैं सारे अलग अलग रस अलग अलग तरह के फल और सब्जियों का दिया गया है और कुछ भी चूज़ करके बच्चा उससे प्रैक्टिकल अपना कर सकता है, प्रैक्टिस कर सकता है, समझ सकता है, जैसे में टमाटर का जूस और भी चीज़ें दी गई हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं इसमें, इसके बाद हम इसमें देखते हैं वीडियो, एक्चुअल वीडियो। अभी तो एनिमेशन और सिमुलेशन था, अब एक्चुअल वीडियो भी इसमें दिया गया है। तो इस तरह की वीडियोस भी हैं और उनसे बच्चा आराम से देख सकता है कैसे करना है। तो ऐसे में अगर बच्चे के पास पीएच पेपर नहीं भी है तो एटलीस्ट वो उसको हर एक चीज़ की क्लैरिटी हो जाएगी कि नींबू के रस का पीएच कितना होता है, टमाटर के रस का पीएच कितना होता है, इस एसिड का पीएच कितना होता है, उस एसिड का पीएच कितना होता है। पूरा और इस वीडियो में पूरा जो डिस्क्रिप्शन है पीएच वाले प्रैक्टिकल का पीएच का वो सारा दिया गया है। तो इसमें सारा इस तरह से बच्चे कई चीज़ों को आसानी से सीख सकते हैं। पूरा प्रोसीजर इसमें दिया गया है कैसे कैसे करना है। अब ये इसका वाइवा वॉइस है, वाइवा वॉइस के क्वेश्चंस हैं और भी है रेफरेंसेस, फीडबैक, सब कुछ। तो बच्चे इसमें फीडबैक भी दे सकते हैं।
Let us now move to another practical subject, वो है मैथ्स। बायोलॉजी पे मैं नहीं जा रही हूँ क्योंकि फिजिक्स केमिस्ट्री का हमने देख लिया है, तो हम मैथ्स का प्रैक्टिकल देखते हैं। मैथ्स के कैसे प्रैक्टिकल होते हैं, इसमें मैथ्स को कैसे समझा जा सकता है। तो मैथ्स में देखिए टेंथ क्लास के सारे टॉपिक्स के वीडियोज़ हैं और उनके सिमुलेशंस भी हैं, उनके एनिमेशंस भी हैं, क्लास नाइन्थ के भी हैं। तो टेंथ क्लास में थ्योरी, जैसे मान लीजिए मैंने सरफेस एरिया ऑफ सिलेंडर लिया है, थ्योरी अब प्रोसीजर भी दिया गया है कैसे करना है। फिर उसके बाद एनिमेशन है कि कैसे इसको करना है, पूरा प्रोसीजर, और फिर सिमुलेशन भी है, बच्चा खुद करके देखे उसको, तो सिमुलेशन का तरीका भी है। और भी बहुत सारे, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं इसमें, जैसे कि हमारे फिज़िक्स और केमिस्ट्री और बायो में है। ये क्वेश्चंस हैं, इन क्वेश्चंस को बच्चा खुद इन सब करने के बाद खुद कैलकुलेट कर सकता है। ये सब चीज़ें ऐसी हैं जिनको बच्चा देख के और फिर आसानी से समझ के कर सकता है। अब हम इंग्लिश पे जाते हैं। इंग्लिश में भी बहुत सारे टॉपिक्स हैं, जैसे प्रपोजिशंस हो गया, एक्टिव एंड पैसिव वॉइस, फिर ये टेंसेस और comprehension. Let us go to the comprehension, improving comprehension skills. इसमें थ्योरी है, प्रोसीजर है और uh, कई सारी चीज़ें हैं जिनको बच्चा एक्सेस कर सकता है। कुछ चीज़ें इसमें अभी अंडर कंस्ट्रक्शन है इंग्लिश वाले में, तो बच्चे को कहिए या आप लोग भी इस वेबसाइट को देखते रहिए, तो इसमें काफ़ी कुछ चेंजेस आए हैं पिछले कुछ टाइम में। हम इंग्लिश का कुछ और देखते हैं जो कि इसमें कंप्लीट है। Let us try on prepositions first. हम इसमें फीडबैक फॉर्म में देखिए, अब हम पहले प्रपोजिशंस को अभी स्टडी करते हैं। प्रपोजिशन वाला जो हमारा इसमें दिया गया है इंग्लिश में, जाते हैं हम इंग्लिश वाले में और प्रपोजिशंस को देखते हैं क्योंकि वो कंप्लीट है। प्रपोजिशंस में थ्योरी दिया गया है प्रपोजिशंस का, कैसे कैसे है, अलग अलग तरह की प्रपोजिशंस हैं, प्रोसीजर दिया गया है। अब ये प्रोसीजर कैसे करना है, उसके बाद लैब, इंग्लिश की लैब है, आप देखिए welcome to the English lab. इसमें हमने लैब में कैसे प्रैक्टि एक्चुअली प्रैक्टिकल नहीं है, छोटा सा एक्टिविटी है और मज़ेदार एक्टिविटी है। हम इसको करते हैं, मैंने ऑन कर दिया है और इसमें जो ये अभी आ रहा है यहाँ पर सारे इंस्ट्रक्शंस पढ़ के फिर ऊपर जो दिया गया उसको गॉट it करना है। गॉट it मैंने कर दिया और इसमें पूरा दिखाया गया कि कैसे कैसे करना है। छोटा सा वीडियो, ये हेल्पफुल वीडियो है, इसको देख के जो नीचे ग्रीन पट्टी में गॉट it आ रहा है उसको टैप करना है।
Let us see. तो गॉट इट के बाद फिर ये और इंस्ट्रक्शंस आ रही है, इसको टैप कर दीजिए साइड में, फिर इसको टैप कर दीजिए, दूसरी इंस्ट्रक्शन को भी टैप कर दीजिए, तो आपका ये पेज खुल जाएगा इंस्ट्रक्शंस वाला। और I am ready जो नीचे लिखा हुआ है छोटा सा इंस्ट्रक्शन वाले उस पर, उसको टैप करने पर हमारा ये गेम खुल जाएगा। अब ये हमारा प्रपोजिशन का एक्सरसाइज है छोटी सी, देखते हैं मैं इसमें कितना कर पाती हूँ। तो ये कुछ सेंटेंसेस हैं, इसमें मैं प्रपोजिशंस भर रही हूँ, क्योंकि जल्दी जल्दी वीडियो बनानी है तो मैं ज़्यादा ध्यान नहीं दे रही हूँ। जस्ट जैसे हमारे पास चॉइसेस हैं वो भर के प्रपोजिशंस और मैं सारा इनको फिल कर रही हूँ वन बाय वन। बच्चा इसको पढ़ के समझ के करेगा तो उसको क्लैरिटी होगी कि कौन सी प्रपोजिशन कहाँ लगानी है। ये प्रपोजिशन ऑफ डायरेक्शंस है, तो इस तरह से भर सकते हैं। और ये साथ में मैप भी दिया गया है, तो मैप से भी थोड़ा क्लैरिटी हो जाती है कि कहाँ पे क्या लगाना है। हालांकि मैं मैप को नहीं देख रही हूँ। Let us fill it fully. तो अब मेरे दो ब्लैंक्स रह गए हैं, इनमें मैं भर के और फिर नेक्स्ट एक ब्लैंक रह गया उसको भर के फिर सबमिट कर देंगे। यस, अब मैंने इसको सबमिट कर दिया। देखिए मेरे चार गलतियाँ आ रही हैं, तो बच्चा भी इसमें देखेगा कि कहाँ गलती है और फिर उसको चेक कर पाएगा, क्योंकि हमें प्रोसीजर वगैरह इसमें सब दिया गया है, प्रोसीजर में सारा इसमें इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं। इसमें वाइवा वॉइस के क्वेश्चंस भी हैं। So let us go back to home now. Home page पे जाते हैं तो होपफुली आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, आएगा, और बच्चों को भी इसको शेयर करिए और ताकि वो बच्चे इस वेबसाइट के थ्रू इंग्लिश, मैथ्स और साइंस को अच्छे से।